यह एक पिंजरा है, एक ऐसा पिंजरा जहाँ इंसानों को कैद किया जाता है। पिंजरे में बंद इस महिला का नाम रूथ है। वो अपने पति को ढूंढती है, वो इधर उधर देखने लगती है, लेकिन मास्क वाले एक बड़े से आदमी को अपने सामने देखकर वो डर जाती है। वो पिंजरे पर डंडे से पीट रहा था। रूथ को उसका सामना करने के लिए एक पत्थर मिलता है, लेकिन उतने में कई और मास्क वाले लोगों द्वारा उसे पकड़ लिया जाता है। उसे एक कुर्सी से बांधकर एक मास्क मैन ने रूथ को कुछ अजीब इंजेक्शन लगाया, फिर उसे घर से बाहर ले जाकर फिर से पिंजरे में डाल दिया गया। रास्ते में जो कुछ उसने देखा उसे ये स्पष्ट होता है कि यह कोई आम खेत नहीं है। कुछ दिन पहले रूथ आजाद थी। वो अपने बॉयफ्रेंड जैक के साथ इस एरिया से गुजर रही थी। तभी वो दोनों एक डायना के पास रुकते हैं। हैरानी की बात यह थी कि वहां कोई नहीं था। रूथ को वॉशरूम यूज करना था। वॉशरूम की तलाश में वो पीछे की ओर जाती है और उसकी नजर एक बिखरे टेंट, एक डॉक्यूमेंट से भरे वॉलेट और एक सेल फोन पर जाती है। उसको वहां अजीब सी वाइब आती है और वो अपने बॉयफ्रेंड को वहां से निकलने को कहती है। रास्ता सुनसान था, तभी उन दोनों को एक स्ट्रेंज लेडी मिलती है। उसने उन दोनों को बताया कि उसकी कार खराब हो गई है। जैक खुशी खुशी उसकी हेल्प करने को रेडी था। रूथ उस लेडी से बात करने का प्रयास करती है और उसे पता चलता है कि वो लेडी कुछ ज्यादा ही रूड और साइको किस्म की है। जैक को भी अब उसकी कार ठीक करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। वो रूथ को लेकर वहां से निकल जाता है। दोनों का मूड कुछ खास ठीक नहीं था। तभी उन दोनों को एक रेस्टोरेंट दिखता है जिसके बारबेक्यू का टेस्ट बहुत ही यूनिक था। दोनों अपने टेस्टी फूड को एंजॉय कर ही रहे थे, तभी उनको एक अजीब आदमी उन पर नजर रखे दिखा। वो अपना खाना खत्म करके वहां से निकलते हैं। तभी वो आदमी रूथ को रोककर बोलता है कि उन्हें यह एरिया छोड़कर चले जाना चाहिए। रूथ को ख्याल आता है कि आज उनको इतने अजीब लोग क्यों मिल रहे हैं। तभी उसका बॉयफ्रेंड उसको एक बैड न्यूज देता है कि उनकी कार का फ्यूल खत्म होने वाला है। थोड़ी देर में उनको एक पुराना गैस स्टेशन मिल जाता है। फ्यूल भरने के बाद जैक पैसे पे करने अंदर जाता है और आसपास के होटल के बारे में पूछता है। स्टाफ उसे पास के एक कैबिन का एड्रेस देता है और अजीब सी स्माइल देता है। रूथ होटल में रहना नहीं चाहती थी, मगर जैक ने आज बहुत लंबा सफर तय किया था। उसने आज 600 माइल्स का ड्राइव की थी। उसकी बॉडी रेस्ट मांग रही थी। वो एक मोटल के कार पार्क में पहुंचते हैं। वहां बहुत सारी कार्स को देख उन्हें लगा मोटल लोगों से भरा होगा। उसका टेंशन कम हो गया, मगर रूथ को और ज्यादा डर लगने लगा। जैसे ही उसने देखा कि मोटल डेस्क पर कोई नहीं है, वो जैक को वहां से जाने को बोलती है, मगर जैक वहां से जाना नहीं चाहता था। आखिरकार उन्हें एक स्टाफ नजर आता है। वो बेहद ही अजीब था, जैसे उसने लंबे टाइम से किसी से बातें नहीं की हो। वो बस बोले ही जा रहा था। रूथ बेहद ही नर्वस हो चुकी थी। तभी जैक ने स्टाफ को बाहर भेज दिया। दोनों फ्रेश होकर सोने चले जाते हैं। वो बेहद थके हुए थे, तभी वो रूम को चेक किए बिना सीधे सो जाते हैं। थोड़ी देर बाद उनके बेड के नीचे से एक आदमी बाहर आता है। फिर वो बेड के साइड खड़ा रहकर सोते हुए कपल को देखने लगता है। जब रूथ आंखें खोलती है तो वो अपने आप को केज में बंद पाती है। एक मस्कमन केज को डंडे से पीटकर उसे चुप कराता है। फिर वो वहां से चला जाता है। रूथ केज को तोड़कर बाहर निकलने का ट्राई करती है। दूसरा मस्कमन उसे देख लेता है। फिर वो रूथ को एक चैम्बर में ट्रांसफर करते हैं। रूथ कुछ समझ पाती उससे पहले उसे एक ऐसी जगह ट्रांसफर किया जाता है जहां जानवरों को रखने वाले मेटल केजेस बने थे, और वो देखती है कि जैक को भी उसी मेटल केज में रखा गया था। वहां पर जैक जैसे दूसरे कई और लोग मौजूद थे। जैक के मुंह में बॉल वाली बेल्ट लगी थी। वो मदद के लिए अपने सामने वाले आदमी को बुलाता है, मगर वो लड़का अनकॉन्शियस पड़ा था। तभी बहुत सारे मास्क वाले लोग उस एनिमल रूम में आते हैं। वो हैमर की मदद केज में रहे लोगों को मारते हैं और बेहोश कर देते हैं। फिर चुने गए आदमी को घसीट कर एक ट्रॉली पर लाद कर स्लॉटर हाउस लेकर जाते हैं।
ये एक नर्क जैसी जगह थी, जहाँ बॉडी पार्ट्स को काटने, चिरफाड़ करने वाली मशीनें लगी हुई थी। ये जैसे इनका पसंदीदा खेल हो। यहाँ आदमी का यूज मीट के तौर पर होता है और औरत में स्पर्म इंजेक्ट करके उनको प्रेग्नेंट किया जाता है। बच्चा पैदा होने के बाद औरत का दूध निकालकर मास्क वाले लोगों पीने के लिए दिया जाता है और बच्चों का वेट करके उनको पटक कर मार दिया जाता है, जिसका इस्तेमाल वीआईपी लोगों के खाने में होता है। टॉम इस फार्म का ओनर है। आज खाना उसके लिए सबसे बड़ी समस्या है। वो किचन में जाता है और मास्क वाले लोगों को ज्यादा खाना बनाने की इंस्ट्रक्शन देता है, क्योंकि पास वाली फैक्ट्री के लोग आज रात डिनर पर आने वाले हैं। मगर गेस्ट आने से पहले टॉम को एक कॉल आती है। एक कस्टमर जिसने टॉम का मीट प्रोडक्ट ऑर्डर किया था, जिसमें से उसे दांत मिलते हैं। टॉम उस कस्टमर को प्रॉमिस करता है कि उसका अगला ऑर्डर वो फ्री में देगा ताकि कस्टमर शांत हो जाए। इसी बीच फार्म पर कुछ अजीब सी घटना घटती है। एक ब्रीडर अपने ब्रीडिंग सब्जेक्ट को मार देता है और वहां से कहीं भाग जाता है। रूथ भी वहां से भागने का मन बना लेती है। वो वहां से भागने ही वाली थी, तभी उसको पड़ोस से किसी के खांसने की आवाज आती है। रूथ को पता लगता है पड़ोस के केज में एक वुमन है जिसकी बॉडी पूरी तरह कमजोर हो चुकी है और वो वुमन उसको इस ह्यूमन फार्म की सच्चाई बताती है। वो इस फार्म में पिछले दो सालों से कैद है और वो लगातार बच्चों को बर्थ दे रही थी ताकि उसका मिल्क उनके काम आए, मगर अब उसकी बॉडी बर्थ देने के लिए सक्षम नहीं रही। अब उसके लिए इस फार्म में कोई जगह नहीं है। तीन मास्क वाले लोग वहां आते हैं और उस लड़की को मार डालते हैं। पड़ोस से आने वाली आवाज सुनकर रूथ कांप उठी। तभी रूथ के सेल का दरवाजा अचानक से खुलता है। वो डर ही रही थी, तभी उसका बॉयफ्रेंड वहां आता है और वो उसको ब्रीडिंग रूम से बाहर ले जाता है। मगर इस फार्म से कैसे बाहर जाया जाए वो अभी भी उनकी सबसे बड़ी समस्या है। ये फार्म पर सख्त सिक्योरिटी है, हर जगह मास्क मैन मौजूद है। फार्म किसी सिटी या टाउन से बहुत दूर है। उनको पहले एक कार ढूंढनी होगी। उन्हें एक कार मिलती है जो स्टार्ट नहीं होती। तभी वहां मास्क मैन आ जाता है। वो नजदीक की झोपड़ी में जाके छुप जाते हैं। मास्क मैन उनको पकड़ने ही वाला था, तभी बेल की आवाज सुनकर वो वहां से चला गया। कपल वहां से तो बच निकलता है, मगर इंजरीज की वजह से ज्यादा दूर नहीं भाग पाया। वो छुपने के लिए जगह ढूंढने लगते हैं। तभी उनको एक चर्च दिखाई देता है। चर्च में गॉड की जगह मास्क वाले लोगों की फोटोज होती है, जैसे वो ही यहाँ के भगवान हो। तभी एक मास्क मैन चर्च में प्रार्थना करने आता है। वो दोनों वहां बुरी तरह फंस जाते हैं। दोनों वहां से धीरे से भागने ही वाले थे, तभी मास्क मैन उन्हें देख लेता है। भागते टाइम जैक कांटों वाले ट्रैप में फंस जाता है। रूथ जैक को वहीं छोड़कर चली जाती है। वो वहां से बचकर एक रूम में आती है जहां मर्दों को रखा जाता है। वहां उसे एक आदमी मिलता है जो उसको बाहर कैसे भागना है वो बताता है। वो उसे बताता है कि फार्म में एक बस है जिससे लोगों को लाया ले जाया जाता है, जिसकी की बैक रूम में होती है। अब ये बस ही रूथ की आखिरी उम्मीद होती है। वो बाहर निकलती है, उसे मास्क मैन मिलता है। वो हैमर उठाकर उसको मार गिराती है। वो उसका मास्क निकालने ही वाली थी, तभी फार्म के सारे मास्क वाले लोग वहां आ जाते हैं। रूथ कार लेकर वहां से निकल रही होती है, मगर उसका फ्यूल खत्म होने वाला था। थोड़ी ही देर में वो कार रोककर इंजन बंद कर देती है और वहां से चली जाती है। डर के मारे वो वहीं पहुंच जाती है जहां उसे पहले रखा गया था। वहां से वो एक लड़की को रेस्क्यू करती है। आखिर में उसे बस मिलती है। वो फिर से रूम में जाती है और कीज ढूंढ लाती है और बस स्टार्ट करती है। मगर तभी उसने देखा कि वो लड़की शौक होकर खड़ी थी। वो जब पीछे मुड़कर देखती है तो उसने देखा कि बस मास्क वाले लोगों से भरी हुई है और वो भी उन लोगों का शिकार बन जाती है।